Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं अमृता और आप सभी देख रहे हैं TARGET AT 1। फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के बारे में। आज हम बात करेंगे इस भर्ती से रिलेटेड latest update के बारे में। तो जानिए क्या है आज खास। आज आप जानेंगे बीईओ यानी कि ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर के द्वारा दी गई इंस्ट्रक्शंस, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो आप सभी अभ्यर्थियों के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, जो भी कैंडिडेट्स या जो भी अभ्यर्थी काउंसलिंग में अपीयर होने जा रहे हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे कि कोर्ट ने क्या जवाब दिया है या क्या जवाब मांगा है मानव त्रुटियों को लेकर के। फिर हम बात करेंगे कि कब तक आ सकती है आपकी लिस्ट, जो भी आपके सिलेक्टेड कैंडिडेट्स की लिस्ट है वो कब तक आएगी, उसके बारे में बात करेंगे। फिर हम फाइनली जानेंगे, क्योंकि लॉकडाउन चल रहा है तो लॉकडाउन, क्योंकि कोरोना एक कंटेजियस डिजीज़ है, वो person to person, person to object फैलती है, तो इसके रिगार्डिंग आपको क्या जो इम्पोर्टेंट सावधानी है, क्या प्रिकॉशंस लेने हैं और किस तरीके से आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करें, क्या चीज़ें आपको लेकर जानी है, अपने डॉक्यूमेंट्स के अलावा आपको क्या एक्स्ट्रा चीज़ें लेके जानी है वहाँ पर जो आपके काम आ सकती है, उन सारी चीज़ों के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें। ये मैं आपसे फर्स्ट टाइम रिक्वेस्ट कर रही हूँ, क्योंकि मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में कभी रिक्वेस्ट नहीं करी इस गाइस, इसलिए क्योंकि जो डिजीज़ है कोरोना, इससे जब आप इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस जो हैं वो फॉलो करते हैं, जो यहाँ पे गाइडलाइंस दी गई हैं, तो वहाँ सिर्फ अपनी आप रक्षा नहीं करते, आप पूरे समाज की रक्षा कर रहे हैं। तो प्लीज़ वीडियो को एंड, अगर आप नहीं देख सकते, आपके पास इतना समय नहीं है, तो प्लीज़ जो लास्ट सेक्शन है हमारा उसको ज़रूर देखें, क्योंकि इस सेक्शन में आप कई सारी ऐसी चीज़ें जानते हैं, जानेंगे या देखेंगे जो आपको बहुत ही ज़्यादा यूज़ करेंगी खुद को प्रोटेक्ट करने में और अदर पर्सनस को भी प्रोटेक्ट करने में। तो चलिए बढ़ चलते हैं पहले टॉपिक की तरफ। गाइस ये टॉपिक है सबके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है। जो भी अभ्यर्थी या जो भी कैंडिडेट्स आप काउंसलिंग में अपीयर हो रहे हैं उन सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं बीईओ की तरफ से, यानी कि ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर की तरफ से। तो देखिए क्या है आज का इंस्ट्रक्शन इंपॉर्टेंट सभी के लिए। सबसे पहले गाइस आपको जब आप जो अपने डॉक्यूमेंट्स लेके जा रहे हैं वो किस तरीके के होने चाहिए और जो उनका फॉर्मेट है वो कैसा होना चाहिए, हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि बीईओ ने आपके जो डॉक्यूमेंट्स होंगे उनको किस तरीके से आपको अरेंज करना है, कब तक आप वैलिड होना चाहिए, किस डॉक्यूमेंट की जगह पे आप क्या लेके जा सकते हैं, उन सारी चीज़ों के बारे में बीईओ ने यहाँ पर डिटेल में बताया है और जो गाइडलाइंस है वो आपको क्लियरली विजिबल है। तो चलिए देखते हैं उन्होंने क्या इंस्ट्रक्शन दिए हैं। सबसे पहले जो है आपको अपना आवेदन पत्र लेके जाना है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और देखिए यहाँ पे आप देखेंगे क्या लिखा हुआ है, सहायक अध्यापक सहायक अध्यापक भर्ती परीक्षा 2019 में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों को नियुक्ति हेतु खंड शिक्षा अधिकारी द्वारा जांच बिंदु। तो यहाँ जब आप अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे तो वहाँ पे जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं ये आपको लेके जानी है और कब तक वैलिड है, क्या क्या चीज़ें लगानी है, इसके बारे में आपको पता चलेगा।
पहला आपका आवेदन पत्र, यानी जो एप्लीकेशन लेटर है, जो आपने 2019 में भरा था एग्ज़ाम के टाइम में, वो आपको यहाँ पर लगाना है। फिर आपका मूल रूप से बैंक ड्राफ्ट जो आपने डीडी बनवा रखा है ओबीसीज के लिए और जनरल के लिए पाँच सौ रुपये और जो पीएच कैंडिडेट हैं या फिर जो एस सी एस टीज़ हैं या फिर स्वतंत्रता सेनानी आश्रित हैं, उन सभी के लिए दो सौ रुपये का जो डीडी है, उस डीडी के पीछे अभ्यर्थी का नाम होना चाहिए, पिता का नाम होना चाहिए और आपका जो रजिस्ट्रेशन संख्या है वो लिखी होनी चाहिए। तो ये आपको करना कब है? जब आप डीडी बनवाएँगे, जब आपका काउंसलिंग लिस्ट में नाम आ जाएगा तो आप डीडी बनवाइएगा। और उसके बाद आपको डीडी के पीछे लिखना है अपना नाम, अपने पिता का नाम और अपना रजिस्ट्रेशन नंबर। अगर आप नाम और पिता का नाम भूल भी जाते हैं तो रजिस्ट्रेशन संख्या जो है आपको हेल्प करती है। मान लीजिए आपका दो लोगों का नाम सिमिलर है, पिता का नाम सिमिलर है तो रजिस्ट्रेशन नंबर आपका सिमिलर कभी नहीं हो सकता और वो आपको हेल्प करता है आपका डीडी बचाने में। और आपको ये स्ट्रिक्टली फॉलो करना है गाइस, जो भी वीडियो देख रहे हैं अभी। सबसे पहले आपको अपने डीडी का ध्यान रखना है, क्योंकि पाँच सौ रुपये की जो धनराशि है, जब आप उसको बनवा के लेकर जाते हैं तो काफ़ी मेहनत लगती है। तो उस सारी मेहनत से को बर्बाद होने से आपको अगर आप बचाना है तो प्लीज़ अपनी जो डीडी है उसके पीछे सारी जानकारियाँ लिख लें। अच्छा थर्ड जो चीज़ है वो है कि नोटरी, यानी जो आपका शपथ पत्र है उसका प्रारूप वन होना चाहिए और शपथ पत्र का प्रारूप टू और शपथ पत्र प्रारूप तीन, शपथ पत्र प्रारूप चार और प्रारूप पाँच। ये किस टाइप का होना चाहिए हम ऑलरेडी मेंशन कर चुके हैं तो इस टाइप का आपको नोटरी यानी कि शपथ पत्र बनाना है। शपथ पत्र आपका सौ रुपये का होगा। सौ रुपये का जो आपका होगा वो आप सभी के लिए ज़रूरी है लेके जाना, और जो दस रुपये का है ये उन लोगों को लेकर जाना है जिन्होंने त्रुटि कर दी है, छोटी मोटी छोटी मोटी जो आपसे गलतियाँ हो जाती हैं उसके लिए। फिर आपका नेक्स्ट चौथे नंबर का है आईडी प्रूफ। तो आईडी प्रूफ की जगह पर आपको क्या लेकर जाना है? आधार कार्ड, पैन कार्ड, वो भी आपका ऑनलाइन आवेदन पत्र के अनुसार। तो आपको अगर जो भी आईडी प्रूफ आपको लगाना है वहाँ पर आप आधार कार्ड लगा ही सकते हैं। अगर नहीं है आधार कार्ड तो बेसिकली सबके पास होता है, लेकिन बहुत कम लोग लेकर जाना चाहते हैं, तो अगर आप नहीं लेकर जाना चाहते हैं तो पैन कार्ड आप लेकर जा सकते हैं। नेक्स्ट है शिक्षा मित्रों के लिए, तो शिक्षा मित्र पद पर प्रथम नियुक्ति पत्र और कार्यभार ग्रहण पत्र की छाया प्रति। अगर आप वहाँ पे कार्यरत हैं तो वहाँ पर कार्यरत जब आप हैं तो उसका नियुक्ति पत्र का आपको जो जो आपका नियुक्ति पत्र है वो लेकर जाना है और उसकी छाया प्रति जो कार्यभार ग्रहण प्रमाण पत्र है उसकी छाया प्रति आपको लेकर जानी है जहाँ पर भी आप काउंसलिंग करवाएँगे। नेक्स्ट है छठा नंबर आपको क्या लेकर जाना है? ऑनलाइन आवेदन दिनांक, यानी कि जब 20 बारह 2018 से पूर्व अनापत्ति प्रमाण पत्र, अगर आप पहले से किसी स्कूल में कार्यरत हैं, अगर आप ऑलरेडी टीचर हैं या कोई किसी पुलिस में अगर आप ड्यूटी में हैं, तो उन सभी लोगों के लिए नो ऑब्जेक्शन लेटर आपको एक चाहिए होगा ताकि आप इस काउंसलिंग में अपीयर हो सके। तो गाइस जो जो भी ऐसे अभ्यर्थी जो ऑलरेडी चयनित हैं, किसी जॉब पर जॉब अभी कर रहे हैं, उन सभी को नो ऑब्जेक्शन लेटर यानी कि एनओसी लेकर जाना होगा, वो भी दो हज़ार बीस बारह दो हज़ार अठारह से पूर्व का होना चाहिए।
नेक्स्ट है आपका बीएड कॉलेज के एनसीटीई से मान्यता के आदेश की छाया प्रति है। अभी आपने देखा होगा पिछले वीडियो में कि हमने बहुत ज़्यादा आप सभी से आग्रह किया था कि जो भी बच्चे बीएड के हैं उनको एनसीटीई से मान्यता प्राप्त एक छाया प्रति, जो एनसीटीई ने जो आपको आदेश दिया था, जो ऑर्डर दिया था, उसकी एक छाया प्रति सभी को ज़रूरी है और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जब बीओ ने अपने इंस्ट्रक्शन में इसे लिखा है तो आपको लेकर ही जाना है। नेक्स्ट है आपका नंबर एट्थ, तो जन्मतिथि का मिलान हाई स्कूल अंक पत्र और प्रमाण पत्र के आधार पर, यानी कि अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है वो मैच करा जाएगा तो आपके टेंथ के मार्कशीट के और जो प्रमाण पत्र है यानी कि आपका सनद है उसके आधार पर, तो वो भी आपको ले जाना ज़रूरी है। नेक्स्ट ऑनलाइन आवेदन में उल्लिखित विवरण अनुक्रमांक, यानी कि जो आपका रोल नंबर है, परीक्षा वर्ष यानी कि जब आपने पास किया था किस वर्ष में, प्राप्तांक पूर्ण पूर्णांक मिलान शैक्षिक अंक पत्र व प्रमाण पत्रों के आधार पर, यानी कि अगर आपका जब काउंसलिंग होती है तो वहाँ पर आपका रोल नंबर, परीक्षा वर्ष, प्राप्तांक, पूर्णांक जो मैच होगा वो इन दिए हुए जो प्रमाण पत्र है या फिर इन दिए हुए अभिलेखों के आधार पर होगा। तो क्या वो अभिलेख है? वो है आपका सहायक अध्यापक भर्ती 2018 का अंक पत्र और प्रमाण पत्र, यानी जो आपने एस्टेट में अपीयर हुआ था उसकी आपकी मार्कशीट चाहिए और उसका प्रमाण पत्र चाहिए। ये ये दोनों चीज़ें या इनमें से कोई एक चीज़ भी होगी तो भी चल जाएगा। नेक्स्ट है आपका टीईटी, यानी कि जो आपने यूपी टेट पास किया है या सी टेट पास किया है उसका आपको चाहिए मार्कशीट और प्रमाण पत्र यानी कि सर्टिफिकेट। ये दोनों ही आपको इजीली नेट पे से अवेलेबल हो जाएगा। सी टेट की अगर बात करी जाए तो डिजी लॉकर में जाकर के आप अपना सर्टिफिकेट और प्रमाण पत्र, सॉरी, आप अपनी मार्कशीट सी टेट की और सर्टिफिकेट दोनों वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और यूपी टेट का आप अपने डाइट पर से जाके ले चुके होंगे, नहीं लिया है तो आप अभी भी जाकर ले सकते हैं। अच्छा, अगर हाई स्कूल हाई स्कूल का जो मार्कशीट है और प्रमाण पत्र है, यानी कि आपके मार्कशीट और पासिंग सर्टिफिकेट दोनों लेकर आना है। नेक्स्ट है आपका इंटरमीडिएट का अंक पत्र और प्रमाण पत्र। उसके बाद आपका स्नातक, स्नातक अगर, अगर आपने ईयरली किया है तो first year, second year, third year, अगर अगर आपने सेमेस्टर वाइज किया है तो सारे सेमेस्टरों का आपको वहाँ पर चाहिए मार्कशीट। आपको ऐसा नहीं करना है कि आपने सिर्फ फाइनल ईयर का लेके गया, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऐसे करते हैं कि उनको लगता है कि फर्स्ट सेकेंड ईयर तो पास ही है तभी तो थर्ड ईयर में गए हैं ना, तो वो थर्ड ही लेकर जाते हैं। लेकिन आपको ऐसी गलती नहीं करनी है, क्योंकि छोटी मिस्टेक्स की वजह से आपको काफ़ी दिक्कत हो सकती है। तो आपको आप first year, second year, third year, अगर आप सेमेस्टर वाइज हैं तो first, second, third to six semester, सारे सेमेस्टर का आपको लेकर जाना है मार्कशीट, ठीक है ना। नेक्स्ट आपका बीएड का अंक पत्र। तो बीएड का जो आपका मार्कशीट है वो डिग्री, अगर डिग्री नहीं है तो उसके उसके प्लेस पे आप प्रोविजनल लेकर जा सकते हैं, लेकिन आपका प्रोविजनल छः महीने का ही वैलिड होता है। तो अगर आप नहीं बना है तो आप जाके बनवा सकते हैं अपने रिलेटेड, अपने रेस्पेक्टिव कॉलेज से जाकर।
फिर आ, फिर आपका डीएलएड के बारे में बीटीसी या फिर अगर आपने कुछ भी किया है एलटी ग्रेड या बीपीएड किया है डीएड किया है तो उसका अंक पत्र और प्रमाण पत्र दोनों आपको लेके जाना होगा। क्योंकि जितने भी ए टू जी जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं उन्हीं के आधार पर आपका रोल नंबर, परीक्षा वर्ष, प्राप्तांक, पूर्णांक, जो भी शैक्षिक मुख्य अर्हताएँ हैं उन सबको मैच करा जाएगा। तो इनमें से एक भी चीज़ को आपको भूलना नहीं है। नेक्स्ट है गाइस आपका जाति प्रमाण पत्र। तो जाति प्रमाण पत्र आपका मूल रूप से चाहिए होगा और वो भी तब का चाहिए होगा जब आपका आवेदन की तिथि आई थी उसके पहले का, ठीक है ना, तो वो भी चलेगा। कई लोग के मन में क्वेश्चन रहता है कि हमने तो अभी नया नया बनवाया है या पुराना है, पाँच साल पुराना, तो गाइज इससे कोई मैटर नहीं करता। आपका जो जाति प्रमाण पत्र है वो नेट पे अगर शो कर रहा है तो वो आपका एलिजिबिलिटी के क्राइटेरिया के अंदर आता है, तो उसे आप वहाँ पर भी लगा सकते हैं। नेक्स्ट है आपका निवास प्रमाण पत्र। तो निवास प्रमाण पत्र आपका मूल रूप से वहाँ पे चाहिए होगा और साथ में आपको दो फोटोकॉपी लेकर जानी ही जानी है सारे जितने भी दस्तावेज हैं सारे, और ये तब का होना चाहिए आपके आवेदन से पूर्व का होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका विशेष आरक्षण। तो ऐसे भी लोग जो दृष्टिबाधित हैं, श्रवण बाधित हैं, चलन क्रिया विकलांग हैं या फिर स्वतंत्रता सेनानी आश्रित हैं या फिर भूतपूर्व सैनिक हैं, मूल रूप से उनको अपने आवेदन आवेदन से पूर्व का प्रमाण पत्र चाहिए होगा, ठीक है ना। तो ऐसे अभ्यर्थी जो, जो स्पेशल कैटेगरी को बिलोंग करते हैं उनको स्पेशल कैटेगरी का सर्टिफिकेट लेकर जाना होगा, ठीक है ना। लास्ट है आपका भूतपूर्व सैनिक का डिस्चार्ज सर्टिफिकेशन आवेदन से पूर्व। It means कि गाइस अगर आप एक्स सर्विस मैन हैं तो जब आप आपने जब रिटायरमेंट ली होगी वहाँ से, यानी जब आपने जॉब छोड़ी होगी तो वहाँ से आपको एक लेटर मिला होगा डिस्चार्ज का। तो जब आप डिस्चार्ज हुए होंगे तो डिस्चार्जेशन का जो सर्टिफिकेशन है, जो सर्टिफिकेट है, वो आपको वहाँ पर लगाना होगा। तो ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट जो बीईओ की तरफ से इंस्ट्रक्शन दी गई थी सारे अभ्यर्थियों के लिए जो आप काउंसलिंग में अपीयर हो रहे हैं। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है गाइस आपका कि शिक्षक भर्ती मामले में कोर्ट ने जवाब मांगा था। गाइस आपको पता होगा कि कई सारे ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने छोटी छोटी मिस्टेक्स कर दी हैं। आपको पता होगा कि जब से फॉर्म भरने की डेट आई थी वेबसाइट काफ़ी स्लो चल रही थी, बार बार एरर शो कर रहा था, तो बच्चों ने परेशान होकर सत्रह अठारह बार ट्राई किया, परेशान होकर कभी साइबर कैफ़े गए, कभी अपने फ्रेंड के घर गए, और उन्होंने क्योंकि काफ़ी मुश्किल में थे और टेंस्ड भी थे, तो बच्चों ने क्या करा कि किसी और के घर जाकर भरवाया या साइबर कैफ़े पे भरवाया, तो छोटी छोटी सी मिस्टेक्स हो गई, सभी से हो सकती हैं। क्योंकि ये जो छोटी छोटी मिस्टेक्स है गाइज, रोल नंबर गलत हो जाना, पूर्णांक, प्राप्तांक और जाति निवास प्रमाण पत्र की जो <clears throat> संख्या है, इनमें गड़बड़ हो जाना तो ये छोटी सी मिस्टेक है, इनकी वजह से कई सारे ऐसे बच्चे हैं जो इस चयन प्रक्रिया से दूर हट रहे हैं। तो उन्हीं के रिगार्डिंग कोर्ट ने जवाब मांगा था तो आपको पता होगा कि एक याचिका की जो याची है राकेश राकेश जी, उन्होंने कहा है कि उनके जो पूर्णांक है 1800 की जगह कुछ और प्रिंट हो गए तो उन्होंने याचिका दायर की थी कि कोर्ट से, कि कोर्ट इसमें संशोधन का मौका दे। तो कोर्ट ने उनको छः जून से पहले, तीन जून से पहले जवाब मांगा था कि उन्होंने ये कहा था कि कोर्ट उनको संशोधन का मौका दे। तो हालाँकि इस पर कोर्ट की सुनवाई चल रही है, आगे बताया जाएगा आप सभी को, जो भी न्यूज़ मिलती है लेटेस्ट वो आप सभी को बताया जाएगा इसके रिगार्डिंग। नेक्स्ट है आपका शिक्षक भर्ती की चयन सूची आज। आप सभी को पता होगा, काफ़ी देर से आप लोग वेट भी कर रहे हैं कि आज आने वाली थी शिक्षक भर्ती की चयन सूची का आज जो लिस्ट है आज आने वाली थी। तो जितने भी अभ्यर्थी या जितने भी कैंडिडेट्स इस लिस्ट में होंगे वो सभी चयनित होंगे, उनको कहीं ना कहीं कॉलेज अलॉटमेंट होगा ही, स्कूल अलॉटमेंट होगा ही। तो आप सभी को आ, मेरी तरफ से अग्रिम शुभकामनाएँ। और जहाँ पर भी काउंसलिंग करवाने जाएँगे आपको क्या क्या चीज़ें लेके जानी है हम ऑलरेडी पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। और बस आपको क्या करना है कि जो छोटे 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 सर्टिफिकेशन है, जो सर्टिफिकेट्स हैं, उन सबको तैयार रखना है, क्योंकि आप सभी को ये कंफर्म नहीं था, खासकर ऐसे अभ्यर्थी जिनके मेरिट कम थी, अगर वो इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं तो हो सकता है कई लोगों ने डीडी ना बनवाया हो, कैरेक्टर सर्टिफिकेट ना बनवाया हो, मेडिकल ना बनवाया हो, तो एकदम परेशान होने की ज़रूरत नहीं है गाइस। आप लोग के पास काफ़ी ज़्यादा टाइम है, तो बिल्कुल भी परेशान ना हो, पैनिक ना करें, आराम से अपने सर्टिफिकेट्स को बनवाएँ और जित इस चीज़ का ध्यान रखें कि जो आपका जो फॉर्मेट है वो कैसा होगा, कैसा फॉर्मेट होना चाहिए चार चरित्र प्रमाण पत्र का, और आपके वो जो आप एफिडेविट लगा रहे हैं कैसा होना चाहिए, हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं पिछली वीडियो में, आप चाहे तो वहाँ पे जाके देख सकते हैं। तो आप, आप सभी के लिए कुछ गाइडलाइंस जारी की गई थी बेसिक शिक्षा परिषद की तरफ से, क्योंकि आपको जो आपको पता है कि आज जितने भी अभ्यर्थी चयनित होंगे इस पद पर, सहायक शिक्षक के पद पर, तो ये जो लिस्ट है वो बेसिक शिक्षा परिषद जारी कर रही है। तो उसने कुछ गाइडलाइंस दिए हैं कुछ स्टूडेंट्स के लिए, तो वो क्या है आपने आप यहाँ पे ध्यान से देख सकते हैं कि सचिव बेसिक शिक्षा परिषद ने शिक्षक भर्ती के संबंध में बेसिक शिक्षा अधिकारी, मंडलीय सहायक बेसिक शिक्षा निदेशक और प्राचार्य जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान को निर्देश भेजे हैं। सचिव विजय शंकर मिश्र ने कोरोना से बचाव के लिए सामाजिक दूरी बनाए रखने एवं सैनिटाइजर आदि के इंतजाम रखने के लिए निर्देश दिए हैं। काउंसलिंग स्तर पर पर्याप्त पुलिस बल तैनात किया जाएगा और तीन से छह जून के बीच होने वाली काउंसलिंग के सभी अभ्यर्थियों के मूल अभिलेख अनिवार्य रूप से जमा कर लिए जाएँगे। तो इस के रिगार्डिंग आपको बेसिक शिक्षा परिषद के जो अधिकारी थे उन्होंने कुछ गाइडलाइंस जारी करी है और जो सैनिटाइजेशन है उस पर काफ़ी खासा ध्यान रखा गया है। और गाइस जो सोशल डिस्टेंसिंग है इसका पुलिस तो ध्यान रखेगी ही, लेकिन इसका आपको खुद भी ध्यान रखना है, क्योंकि आप एक टीचर बनने वाले हैं, तो जो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शंस है अगर आप वो फॉलो करेंगे तो आपको आगे चल के और ज़्यादा हेल्प मिलेगी, क्योंकि आपको जब आपने इतनी मेहनत करी है, इतना अच्छा एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है तो छोटी सी मिस्टेक की वजह से आपको कोई भी ऐसी गलती नहीं करनी है जो आपकी रास्ते में आके रुकावट बने। तो आपको छोटी छोटी सारे इंस्ट्रक्शंस का इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है। चलिए देखते हैं लास्ट पर आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये उन सारे कैंडिडेट्स के लिए जो भी जा रहे हैं काउंसलिंग के लिए। क्योंकि गाइज़ ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, है तो बहुत छोटी और आप इसे बैग में रख सकते हैं। और इन्हीं सब चीज़ों की वजह से काफ़ी बड़ी बड़ी चीज़ें पॉसिबल भी हैं। अब आप सोचेंगे कैसे? फॉर एग्ज़ाम्पल आपके पास पेंसिल नहीं है। आपने किसी ऐसे अभ्यर्थी से मांगा जो वहाँ पर काउंसलिंग करवाने गया। और फॉर एग्ज़ाम्पल वो रास्ते में ट्रैवल कर कर आया और उसने क्या करा, उसकी बॉडी पे कहीं से भी कोरोना वायरस के छोटे छोटे कोरोना वायरस कहीं से भी चिपक गया। अब आपने उसकी पेंसिल मांगी, उसके पेंसिल में भी वो वायरस चिपका हुआ है। अब आपने उससे पेंसिल ली, अब वो वायरस आप तक ट्रांसफ़र हुआ। अब क्या किया आपने उन, उन्हीं हाथों से जिसमें आपके वायरस अटैच्ड है उससे किसी और को छुआ। इस तरीके से एक चेन सी फैलती चली जाएगी। तो आपको खासा ध्यान रखना है कि काउंसलिंग सेंटर पे अपने सामान खुद लेकर चले और सामान क्या है ये आप सभी को जानना ज़रूरी है कि क्या क्या चीज़ें आपको लेकर जानी है। तो यहाँ पर लिस्ट है उन सभी चीज़ों की कि क्या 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 सामग्री है जो आपको काउंसलिंग एरिया में लेकर जाना है। तो सबसे पहले आपको लेकर जाना है पेंसिल एक। रबर आपको लेके जानी है एक या फिर अगर आपके पास पैर है तो आप दो लेकर जा सकते हैं। दो इसलिए क्योंकि अगर आप कोई ऐसा अभ्यर्थी है जो नहीं लेकर गया है तो आप उसे दे सकते हैं, लेकिन आप उससे रिटर्न नहीं लीजिएगा। ये तो आपके ऊपर डिपेंड करता है गाइस कि आप कितने फेवरेबल हैं दूसरों के लिए। ठीक है ना? नेक्स्ट आपके पास है पेन। पेन आपको लेके जानी है दो, एक ब्लैक और एक ब्लू। ये डिपेंड करता है कि काउंसलिंग सेंटर में आप किस तरीके से कौन सा आपको इंस्ट्रक्शन दिया जाता है, ब्लैक से भरने को दिया जाता है, फिर ब्लू। तो अपने तरीके से आप दोनों पेन लेकर जाएँ। नेक्स्ट है आपको स्केल लेके जानी है, उसके बाद सीजर लेके जानी है एक, ब्लेड लेकर जाना है एक, और ब्लेड आपको इजीली पैक किया हुआ, अगर आपको आपको वो मिल जाता है ब्लेड तो आप उसको अच्छे तरीके से रैप करके कवर करके लेके जाएँ, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होता होता है और इससे आपको चोट भी लग सकती है। नेक्स्ट है आपको ग्लू यानी कि गम लेकर जानी है, गम की बॉटल एक। नेक्स्ट आपको लेके जानी है ए फोर साइज़ का पेपर, और ये होना चाहिए कम से कम दस, दस होगा तो भी चलेगा, बारह होगा तो भी चलेगा, लेकिन दस से कम बिल्कुल मत लीजिएगा। नेक्स्ट आपको टैग वाले धागे लेके जाने हैं जो फाइल्स के ऊपर लगाए जाते हैं। हालांकि ये सारी चीज़ें आपको वहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगी, लेकिन इन केस अगर नहीं मिला आपको तो आप कहाँ लेने जाएंगे, तो आपको ये सब चीज़ें रखनी है। अगर आपके पास बच जाता है तो आप इसे ले जाकर वापस भी लेके जा सकते हैं, लेकिन ये सब चीज़ें आपको वहाँ पर चाहिए। नेक्स्ट पानी की बॉटल आप सभी को कैरी करनी है, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है और हो सकता है आपकी प्लेसमेंट किसी ऐसी जगह पे हो जाए जो काफ़ी रूरल एरिया हो, तो आपको आसपास पानी की बॉटल ना मिले या आपको पानी की सुविधा ना मिले, कोई शॉप ना हो, कोल्ड ड्रिंक की बॉटल ना मिले। इन केस आपको पानी की बॉटल घर से साफ लेकर जानी है।
फिर आपको जो इम्पोर्टेंट सामग्री है वो है बोल्ड मेकर। एक ब्लैक कलर बोल्ड मार्कर, यानी कि जो आपका मार्कर होता है जिससे आप हाईलाइट कर सकते हैं, हाईलाइटर भी लेके जा सकते हैं, ब्लैक कलर का एक। फिर आपको चाहिए पेन मार्कर, जो पतला होता है, पेन मार्कर भी आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसे भी बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर आपको लेके जाना है सभी शैक्षिक प्रमाण पत्र। आप सब भूल जाएँ तो चलेगा, पर सभी ये जो शैक्षिक प्रमाण पत्र है इसे बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपकी लाइफ की इम्पॉर्टेंट जो एस्पेक्ट हैं वो इससे जुड़े हुए हैं। आपने इतनी मेहनत करी है गाइस, और इतनी मेहनत से जब आप यहाँ तक पहुँचे हैं, आप काउंसलिंग में अपीयर हो रहे हैं, तो शैक्षिक प्रमाण पत्र बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। अगर आप ये सब चीज़ें भूल भी जाते हैं जो मैं यहाँ पे मेंशन कर रही हूँ, पर इन इस चीज़ को कभी मत भूलिएगा। नेक्स्ट है आपका काउंसलिंग लेटर, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपने डॉक्यूमेंट लिया हुआ है, डॉक्यूमेंट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है गाइस, उसके बाद जो आपका इंपॉर्टेंट है वह है काउंसलिंग लेटर, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसे ज़रूर लेकर जाइएगा। फिर आपका सूखा नाश्ता जो भी आपके पास हो, क्योंकि काउंसलिंग में पूरा दिन लग जाना है और गर्मी है, तो अगर आप गीला नाश्ता लेकर जाते हैं तो वो ख़राब भी हो सकता है। और अगर स्पाइसी चीज़ लेकर जाएंगे तो वहाँ पे रैंसिडिटी भी हो सकती है, वो चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। तो सूखा नाश्ता लेकर जाए, जैसे बिस्किट है, नमकीन है या फिर नमक पारा है, ऐसी चीज़ें आप रख सकते हैं, आपके काम आएगा। फिर एक सैनिटाइज़र, हालांकि वहाँ पे जहाँ पे आप काउंसलिंग करवाने जाएंगे तो आपको इजीली चीज़ें अवेलेबल होंगी, लेकिन फिर भी आपको छोटी सी बॉटल या फिर पाउच रखनी है सैनिटाइज़र की, जो आपको हेल्प करेगी कोरोना से फाइट करने में। फिर आपको नैपकिन्स रखने हैं। अगर आपके पास हैंकी है गाइस तो हैंकी को बार बार यूज़ मत कीजिएगा, आप सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, क्योंकि अगर आपने एक बार हैंकी यूज़ करा, अगर वो इन्फेक्टेड हो गया, बार बार आप उसको यूज़ करते हैं तो उससे क्या होगा, ये और ज़्यादा फैल सकता है। तो इसलिए प्लीज़ नैपकिन्स रखें, एटलीस्ट बीस रखें ही रखें, बाकी आप आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना ले जा सकते हैं। कार्बन आपको चाहिए एक छोटा सा पीस ज़रूर रख लीजिएगा अगर बड़ा नहीं है तो, लेकिन लेके जाना बहुत ज़रूरी है। पॉली बैग्स यानी कि पॉलीथीन बैग्स भी बहुत इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, कम से कम तीन तो आपको लेके ही जाने हैं। फिर आपको लेके जाना स्टेपलर, हालांकि वहाँ पे इजीली अवेलेबल होगा गाइज, लेकिन अगर आपके पास है छोटा सा तो आप छोटा सा स्टेपलर ले सकते हैं, इनकेस वहाँ पे नहीं मिला तो। फिर आपको लेनी है स्टेपलर है तो स्टेपलर पिन उसके अंदर रख लीजिएगा, ठीक एक डिब्बे। नेक्स्ट आपको रखना जो है वो है साइड होने, साइड में होल करने वाली मशीन। आपने देखा होगा कि या तो अगर आप पेंसिल से छेद कर पाते हैं then it is okay, नहीं है तो छोटा सा स्टेपल जो साइड में होल करता है स्टेपलर टाइप का वो ले लीजिएगा। ये आपको हेल्प करेगा सारे डॉक्यूमेंट्स को एक जगह स्टेपल करके थ्रेड से टाई करने में, ठीक है ना। तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा जो इंस्ट्रक्शन है वहाँ के लिए, तो ज़्यादा से ज़्यादा आपको वही चीज़ें इस्तेमाल करनी है जो आपके पास खुद की हैं, और दूसरों को सामान शेयर करने से बचें। लेकिन गाइस कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी अभ्यर्थी के पास कोई सामान नहीं है तो इंसानियत के नाते आप उससे शेयर कर लेते हैं। तो सैनिटाइज़र से अपना हाथ साफ़ कर लीजिएगा, क्योंकि हो सकता है कि जो पर्सन है आपके सामने वो इन्फेक्टेड हो, तो सैनिटाइज़र से वो चीज़ें साफ, उस, उस चीज़ को जब आप वापस लेते हैं तो अपना हाथ भी साफ़ कीजिएगा और उस वो चीज़ भी सैनिटाइज़ कीजिएगा जो आप दूसरे से ले रहे हैं। और फिर सुरक्षित रहना है आपको खुद भी और हमारे देश को भी सुरक्षित रखना है।
तो गाइज़ आप सभी के लिए एक मैसेज, जितने भी अभ्यर्थी इस काउंसलिंग में अपीयर हो रहे हैं, सबसे पहले आप सभी को शुभकामनाएँ। मेरी तरफ़ से एक अच्छे शिक्षक बनिए, हमारे समाज को एक अच्छे छात्र दीजिए, क्योंकि हमारे देश में सबसे ज़्यादा जो है वो शारीरिक जहर, वो तो है ही। शारीरिक तौर से सब लोग परेशान हो रहे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा चीज़ होती है इस मानसिक जहर, जो बच्चे छोटी क्लास से जो मेंटालिटी लेके जाते हैं। आपको पता है कि बच्चे टीचर को आइडल समझते हैं। तो एज ए टीचर आप उन्हें जो भी ट्रांसफ़र करेंगे, आप अच्छा बिहेवियर शो करेंगे तो बच्चा अच्छा बनेगा। क्योंकि बच्चा घर में बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करता है, लेकिन वो जितना भी टाइम स्कूल में स्पेंड करता है, वो टीचर को बेस्ट मानता है। तो अगर आप अच्छा बिहेवियर शो करते हैं बच्चे के साथ में, अच्छी चीज़ें सिखाते हैं तो बच्चा रेगुलरली स्कूल आता है, आपसे अटैच होता है। आपको माँ माँ बाप की तरह दुलार देने लगता है और उतनी ही रेस्पेक्ट करता है आपके जितने माँ बाप की करते हैं। तो आप सभी जब टीचिंग की फ़ील्ड में जाएँगे तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ बच्चों को अपना समझ कर इस देश को अपना समझकर, ये सोचकर बच्चों को पढ़ाएँ कि वो बच्चे आपके हैं और उनका भविष्य आपके भविष्य से जुड़ा हुआ है, क्योंकि यही बच्चे आगे चलकर हमारे देश चलाने वाले हैं। तो आप सभी के लिए इम्पोर्टेंट मैसेज तो प्लीज़ गाइज़ अगर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे द्वारा दी गई हैं जो आपको बुरी लगती हैं या फिर कोई ऐसी चीज़ है जो अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखें। वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हाँ अगर आपने चैनल सब्सक्राइब कर रखा है तो नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएँ। इसके, इससे द्वारा अगर आप नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करते हैं तो हमारे द्वारा दी गई लेटेस्ट वीडियो के अपडेट को आप अपने चैनल पे देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशंस के साथ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो अपने फ्रेंड्स के साथ में फ्रेंड्स के साथ में शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक और इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्चुअल वीडियोस के साथ में। तब तक के लिए अमृता को दीजिए इजाज़त। Bye bye.